Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कल 18 दिसंबर को उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम है दोस्तों, तो उसके लिए ये लास्ट प्रैक्टिस सेट हम आपको दे रहे हैं जो कि सुपर डुपर रहेगा। हिंदी का है, काफ़ी अच्छा सेट किया गया है और इस प्रैक्टिस सेट से काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं क्वेश्चन बनने की, ठीक है। तो जितने इसमें क्वेश्चन है आप लोग काउंट कर लीजिएगा, उसका अगर सिक्सटी परसेंट आपने सही कर दिया तो यूं समझिए आपके आपकी हिंदी में से जो है कोई भी नंबर नहीं काट पाएगा। तो चलिए जो पहला प्रश्न है उसे देखते हैं। ब्रजभाषा है पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। तो जो ब्रज भाषा है वो आती है आपका पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। दूसरा प्रश्न है, मगही किस भाषा की बोली है? राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी और बिहारी। तो ये आती है मगही जो भाषा है वो आती है बिहारी के अंतर्गत। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? मागधी, अर्धमागधी, शौरसेनी, ब्रांचड़। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आपने हिंदी भाषा का साहित्य पढ़ा हो दोस्तों, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हर बार बनता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका शौरसेनी अपभ्रंश। भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन। तो भाषा के आधार पर की गई थी आपका उन्नीस सौ छप्पन में। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, आंध्र प्रदेश। तो सबसे पहले जो जिसका गठन हुआ था वो हुआ था आपका आंध्र प्रदेश। बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? राजस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी, पश्चिमी हिंदी। तो जो बघेली बोली है दोस्तों वो है आपका पूर्वी हिंदी की उपभाषा, ठीक है। किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनपचास और चौदह सितंबर उन्नीस सौ पचास। तो ये दिया गया था आपका चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनपचास को। वर्ष 1955 ईस्वी में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे बीजी खैर, सुनीति कुमार चटर्जी और जीवी पंत और पी सुब्बरायन। तो ये थे आपके बीजी खैर। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा बार पूछा जाता है दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या है चौदह, पंद्रह, अठारह, बाईस। तो जो आठवीं अनुसूची है उसमें आपके जो है बाईस भाषाएं शामिल हैं। हिंदी की आदि जननी है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। तो हिंदी जो भाषा है वो उसकी जो जननी है वो कौन सी है? संस्कृत भाषा, ठीक है। संस्कृत जो है सबसे पुरानी भाषा है।
आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 का आयोजन स्थल था, यानी कि कहाँ पर हुआ था? Nagpur, Mauritius, London, New York। तो ये हुआ था आपका न्यूयॉर्क में। निम्न में से कौन भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है? तो भारोपीय परिवार की भाषाएं कौन कौन सी होती हैं, ये आपने पढ़ा होगा जब साहित्य पढ़ रहे होंगे। मराठी, गुजराती, मलयालम और हिंदी। तो इसमें से जो मलयालम है वो भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 11 जून, 14 सितंबर, 28 सितंबर, 10 अक्टूबर। तो काफी इजी प्रश्न है, 14 सितंबर को। आएंगे उपसर्ग और प्रत्यय के क्वेश्चन। उपसर्ग का प्रयोग होता है शब्द के आदि में, शब्द के मध्य में, शब्द के अंत में और इनमें से कोई नहीं। तो उपसर्ग कहाँ पर यूज होते हैं? शब्द के आदि में, यानी कि स्टार्टिंग में, ठीक है। जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे कहा जाता है। तो अंत में जोड़े जाते हैं प्रत्यय। तो ये इस तरीके से याद रखने हैं दोस्तों कि अगर शब्द के शुरू में जो जोड़े जाते हैं वो उपसर्ग और लास्ट में जोड़े जाते हैं प्रत्यय। प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग है प्र, त, प्रख, आत। तो इसमें है आपका प्र, ठीक है। गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? उप, आ, प्रति, अनु। तो गमन शब्द को विलोम बनाना है हमें तो हम इसमें लगाएंगे आ, ठीक है। गमन का मतलब होता है जाना, और आ, आ लगा देंगे तो ये जगह आगमन, तो आगमन का मतलब क्या जगह आना। निर्वासित में प्रत्यय है इक, नी, सित, ई। तो निर्वासित में कौन सा प्रत्यय है? इसमें है आपका इत, ठीक है। लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा है? क, इक, आक, अक। तो लेखक के अंत में है आपका अक प्रत्यय। अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का यूज करेंगे? तो अनुज को अगर हमें स्त्रीवाचक बनाना है तो यहाँ पे देखिए इक, ई, आ, ई, तो यहाँ पे आ का यूज करेंगे। अनुजा, अनुजा, ठीक है, अनुज लड़के के लिए हो गया, अनुजा लड़की के लिए हो गया। सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे? ई, आ, ई, इक। तो इसमें करेंगे हम आ का यूज, ठीक है। प्रतिकूल शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है? प्र, परा, परि, प्रति। तो इसमें है प्रति, ठीक है, प्रति उपसर्ग यूज है। निम्न में से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? लोक, गण, वर्ग, प्रेस। तो इसमें से जो समूहवाचक नहीं है वो कौन सा होगा? प्रेस, ठीक है। भाषा की सबसे छोटी इकाई है शब्द, व्यंजन, स्वर और वर्ण। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण।
वर्णमाला कहते हैं शब्द के समूह को, वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को और वर्णों के व्यवस्थित समूह को। तो वर्णमाला कहा जाता है वर्णों के व्यवस्थित समूह को। निम्न में से कंठ ध्वनियां कौन सी है? क, ख, य, र, च, ज, ट, ण। तो कंठ ध्वनियां यानी कि जो कंठ से बोली जाती हैं, गले से जो ध्वनियां बोली जाती हैं, तो वो है आपका क और ख। स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं? ग, घ, ज, छ, ड, ढ, प, फ। तो स्थान के आधार पर होंगे आपके ड और ढ। निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? अ, आ, क, ग, थ, ध, प, फ। तो अल्प प्राण है इसमें क और ग। हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, अंग, अ। तो सबसे पहले तो आपको जो है बताना है दोस्तों अयोगवाह वर्ण क्या होते हैं, परिभाषा जरूर लिखिएगा कमेंट में। तो इसका हो जाएगा अंग अ। निम्न में से बताइए कि किस शब्द में द्वित व्यंजन है? पुनः इलाहाबाद, दिल्ली, उत्साह। तो द्वित व्यंजन होगा किसमें? दिल्ली में। निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? ख, च, म, थ। तो जो म है वो है आपका घोष वर्ण। क, ग, ज, फ ध्वनियां किसकी हैं? संस्कृत, अरबी, फारसी की, अंग्रेजी की, दक्षिणी भाषाओं की। तो जो क, ख, ज, फ हैं ये हैं अरबी फारसी की भाषाएं। हिंदी में मूलतः जो वर्णों की संख्या है वो कितनी है? तो वो है आपका बावन। अब यहाँ पे देखिए उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? दो, चार, छह, आठ। तो उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है, कहीं पर रचना के आधार पर अलग अलग टाइप के होते हैं। तो ये होते हैं चार प्रकार के। संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो उन्हें कहते हैं तत्सम शब्द। निम्न में से रूढ़ शब्द कौन सा है? वाचनालय, समतल, विद्यालय, पशु। तो रूढ़ शब्द है आपका पशु। शब्द के आधार पर बताइए कि कौन सा शब्द योग रूढ़ है? पवित्र, कुशल, विनिमय, जलज। तो जलज शब्द योग रूढ़ है। परीक्षा शब्द निम्न वर्णों में से किस वर्ग में आता है? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो परीक्षा है आपका तत्सम शब्द। मजिस्ट्रेट शब्द है तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो ये होगा आपका विदेशज। जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो उसे क्या कहते हैं? रूढ़, यौगिक, योगरूढ़ और मिश्रित। तो उसे कहा जाता है यौगिक। कौन सा शब्द देशज नहीं है? डिबरी, पगड़ी, डोर, पुष्कर। तो इसमें से जो पुष्कर है वो देशज नहीं है। जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है तत्सम, तद्भव, देशज, संकर। तो उन शब्दों को कहा जाता है देशज शब्द।
वकील किस भाषा का शब्द है? फारसी, अरबी, तुर्की, पुर्तगाली। तो वकील है आपका अरबी भाषा का शब्द। तो गाइज इस सेट में आपको जो है इतने ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ये थोड़ा सा रिवीजन का सेट था और इससे बहुत सारे क्वेश्चन बहुत बार जो है रिपीट हो चुके हैं। तो आप जो है इसमें से काउंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और कल के पेपर के लिए आप सभी को बहुत शुभकामनाएं। अपना एग्ज़ाम धैर्य के साथ आराम से दीजिएगा दोस्तों। बाकी अगर नहीं हो पा रहा है तो आप लास्ट में जो है तुक्के भी लगा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। अभी काफ़ी सारे एग्ज़ाम हैं जो कि देने हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे एग्ज़ाम के एनालिसिस के वक्त। तब तक चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। Bye bye.